आसलाम वालेकुम आज हम एक ऐसे फोन के बारे में बात करने वाले हैं जो स्पेसिफिकेशन के साथ फुली लोडेड है और भाई मैंने सुना है कि इसका डिजाइन इंतहाई प्रिमियम है और इसी के साथ-साथ इसके अंदर जो कैमराज हैं भाई वो भी वीडियो में इसका कैमरा भी इंडेफ्थ टेस्ट करने की कोशिश करेंगे यह है बाई इंफिनिक्स 020 का बॉक्स और काफी बड़ा बॉक्स है हमेशा की तरह Zero सीरीज में बड़ा बॉक्स देखने को मिलता है और भाई यहाँ पर आप देख सकते हैं यह 256GB और 8GB वाला वेरियंट है और आप RAM को एक्सपैंड भी कर सकते हो यहाँ पर 5GB तक 13GB RAM बन जाएगी 60 Megapixel कैमरा है फ्रंट साइड पे और यहाँ पे Optical Image Stabilization को भी मेंशन किया गया है बॉक्स की back side पे भी काफी सारी specifications यहाँ पे दी गई है इनको आगे चलके briefly इसी वीडियो में discuss करती है सबसे पहले हम बॉक्स को open करके phone को देख लेती है जल्दी से बॉक्स को open करते ही सबसे पहले हमें मिल जाती है device और device को मैं on करके रख देता हूँ side पे और पहले हम box contents को explore कर लेती है उसके बार device की तरफ आती है यहाँ पे box के अंदर sticker दिये गए है IMEI के उसके बाद भाई यहाँ पे एक compartment मिल जाता है जहाँ पे clearly zero को mention किया गया है और भाई इसमें अंदर देख लेते हैं हमें case मिल रहा है और कुछ infinix की accessories मिल रही है जिसमें एक हैसी ejector tool और यह आपको case मिल रहा है काफी अच्छी quality का मजीद box के अंदर एक 45 watt का charger दिया गया है जो के भाई बहुत ज्यादा अच्छी बात है 45 watt पर आप charge कर पाएंगे अपने phone को एक आपको USB type C वाली charging cable मिल रही है और एक आपको earphones का pair मिल रहा है जो के surprisingly दिखने में काफी ज्यादा unique है यह आप लोग देख सकते हैं काफी unique style में आपको इसके साथ earphones भी देखने को मिल रहे हैं यह LG main device और यहाँ पर भी वो ही camera और processor के related specifications लिखी गई है phone को जल्दी से unwrap कर लेते हैं और यहाँ पर आपको design का अंदाजा हो रहा होगा भाई काफी खूबसूरत design लग रहा है fast impressions के अंदर phone की right side पे power button के अंदर हमें fingerprint sensor मिल जाता है जिसकी speed काफी ज्यादा अच्छी है मैंने इसको काफी दफा टेस्ट किया मुझे कहीं पर भी कोई lag या missing देखने को नहीं मिली इससे उपर हमें मिल जाती है volume keys जो के single unit में single button में बनाई गई है उसके बाद उपर वाली side पे हमें मिल जाता है एक speaker और एक हमें मिल जाता है external microphone इस phone में dual speaker होने वाला है और इसमें DTS की support भी है उसके बाद left side पे हमें मिल जाती है sim tray और इसको निकाल के check कर लेती है इस phone में अब दो sim cards और एक memory card at the same time लगा पाएंगे नीचे की side पे एक speaker grill मिल जाती है एक USB type C वाली charging port है एक microphone है और एक headphone jack मिल जाता है यह है इस phone का physical overview पर डिजाइन और build की अगर हम बात करते हैं तो यह phone वाकियाई में design wise काफी premium खूबसूरत और eye catchy design के साथ आता है और जब आप इस phone को पहली दफ़ा देखेंगे तो आपको यही feel होगा कि अगले बंदे ने कोई बहुत premium और महंगी device पकड़ी होई है इसके अंदर आपको metallic frame मिल जाता है aluminium का और इसके अंदर यह camera module है यह भी aluminium का बनाया गया है जिसकी वजहां से in hand feel और looks में बहुत ज्यादा बेहतरी आ जाती है इसके अंदर आपको back side पे polycarbonate यानि glass stick material मिल जाता है यह matte finish है बिलकुल flat back रखी गई है और यहाँ पर ज्यादा scratches visible नहीं होंगे लेकिन fingerprint smudges थोड़े बहुत नजर आ सकती है sides को भी बिलकुल flat बनाया गया है और यह phone की thickness है वो भी काफी ज्यादा अच्छी रखी गई है काफी appealing है और आप जब phone को hold करेंगे तो काफी अच्छी feel आपको इस phone के साथ मिलेगी 196 gram है इस phone का weight यानि कि आपको pocket के अंदर यह phone ज्यादा तंग नहीं करने वाला और overall बाई design wise मुझे यह phone बहुत ज्यादा अच्छा लगा काफी premium है खूबसूर डिजाइन है इसके अंदर तीन colors आती है एक है यह glittered gold जो के मुझे सबसे ज्यादा बसंद आया एक black color है और एक हमें blue color भी मिल जाता है और यह जो glittered gold है इसमें जो gradient आता है ना भाई यह सारे पैसे AC की हैं बहुत ज्यादा premium और खूबसूरत लगता है इस phone के अंदर हमें 6.8 inches का एक amulet display मिल जाता है अब यह जो amulet display है भाई इसके अंदर higher refresh rate भी दिया गया है ज्यादा compromises नहीं मिलते हमें बैजल्स थोड़े से noticeable है और डिस्प्ले में यह आपको notch मिल जाती है अनिवियर sponge hole होता तो बहुत ज्यादा अच्छा हो जाता लेकिन भाई overall जो डिस्प्ले की quality है वो बहुत ज्यादा अच्छी निकल कराती है 90 Hz का refresh rate, 1080p plus की resolution, amulet display के अंदर अच्छी brightness indoor, outdoor कहीं पर भी problem नहीं देगी phone के अंदर जैसा के पहले मैंने बताया आपको dual speakers मिल जाती है और अच्छा display मिल जाता है amulet यानि के आपको media consumption में videos देखते time, games खेलते time, music के साथ-साथ यानि audio के साथ-साथ video quality भी काफी ज्यादा अच्छी मिलने वाली है Infinix 020 smartphone universe का पहला ऐसा phone है जिसके अंदर 60MP selfie sensor के साथ-साथ OIS और EIS की support भी मिल जाती है और ये support video के अंदर भी available है यानि के videos भी आपकी काफी stable रहेंगी और pictures के अंदर भी focus का problem नहीं आएगा, shake का problem नहीं आएगा 60MP selfie shooter आपको काफी अच्छी quality की images दे देगा clarity बहुत ज्यादा कमाल है, यहाँ पे आपको कुछ photos दिखा देता हूँ यह first impressions है भाई, मैंने अभी इसको एक दिन तकरीबन यूज किया है लेकिन जब मैं इसको 8-10 दिन यूज करूँगा, उसके बाद full review में आपको अपना opinion final दूँगा फिलहाल first impressions में देख लें, मुझे selfie के अंदर quality बहुत ज़्यादा अच्छी लगी clarity daylight में, दूप के अंदर indoor outdoor बहुत ज़्यादा अच्छी है कहीं पर भी कोई मुझे problem नहीं मिली portrait mode के अंदर भी picture quality में मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा result देखने को मिला normal mode में भी, beauty mode में भी काफी blended थी, skin के साथ beauty काफी अच्छी photo selfie के अंदर आ रही थी इस phone में आप front slow mo भी बना सकते हो, जिसकी quality यहाँ पर आपको नजर आ रही है और यह भी काफी ज्यादा smooth है, 120 fps पर बना सकते हो भाई और maximum resolution है यहाँ पे 720p जिसमें यह 60MP का mode है, night mode है, उसके बाद इसके अंदर आपको भाई एक wide selfie का option भी मिल जाता है, film mode भी मिल जाता है back side पे triple camera setup लगाया गया है, 108MP का main camera sensor है 13MP का wide angle sensor है, और AI lens आपको third इसमें मिल जाता है अब यह आप कुछ photos देख रही हो back camera के साथ और यहाँ पर भी भाई काफी अच्छी photos मुझे देखने को मिली, indoor, outdoor और मैंने low light के अंदर भी इसको test किया है, आगे वो photos भी दिखाता हूँ फिलहाल daylight की photos देख लें, और भाई आप यकीन करें, इसकी quality काफी ज्यादा अच्छी है सिर्फ दो चीजी हैं जो के मैंने आपको बतानी है, इसके अंदर हमें overall जो clarity है वो काफी अच्छी मिलती है, skin tone बहुत अच्छा आता है, dynamic range भी बहुत कमाल है यानि कि यहाँ पे आप photo capture करेंगे ना back camera के साथ, portrait mode के अंदर खसूसन, और जब आप उस photo को देखेंगे, gallery में जागे, तो आप फॉरन से एक जो है वो उसके उपर effect apply होता हुआ नजर आएगा, और यह जो after effects हैं, यह आपकी photo को post processing के थ्रू काफी ज्यादा अच्छा बना देती हैं, यानि कि automatically आपकी photo को post process या फिर edit कर दिया जाता है, इस phone में मुझे हलकी सी edge detection के अंदर missing देखने को मिली, अगर आपने glasses पहनी होई हैं, तो थोड़ा बहुत यह उनको miss out कर देता है, लेकिन अगर glasses नहीं पहनी तो face को track करके बड़े मज़े के साथ, आपको fully detected image मि मिल जाती है, optical image stabilization plus EIS, OIS plus EIS, ये दोनों मिलकर video को भी और photos को भी stabilize कर रहे होती है, मैंने इसके अंदर video को बना कर देखा, low light में भी, daylight में भी, और ये जो आप sample देख रहे हो, इस time screen के उपर, ये बगहर steady mode की है, आपको front camera में भी, back camera में भी steady recording का option मिल जाता है, और ये जो आ angle में आप phone को move करेंगे, आपको OIS काम करता हुआ नजर आएगा, EIS का भी यहाँ पर roll है, यानि video थोड़ी सी crop हो जाती है, लेकिन काफी ज्यादा stable video निकल कर आती है, creators के लिए, vloggers के लिए ये चीज़ काफी ज्यादा माइने रखती है, इस phone के अंदर Helio G99 का chipset मिल जाता है ये processor इसमें काफी सारी ऐसी जीज़ें हैं जो कि हमने पहले discuss नहीं की, और सादा आलफाज में बताऊं, तो ये वाला chipset Helio G96 के निस्बत थोड़ा सा ज्यादा powerful है, और उसी के साथ साथ काफी सारे add-ons, यानि काफी सारे नए features लेकर आता है, ये 6 nanometer fabricated chipset हैं, जिसका मतलब ये है कि इसमें आपको heating issue नहीं मिलेगा, मुझे G96 chipset के अंदर काफी दफा heating का issue face करना पड़ा, दूप के अंदर photos बनाते time, gaming करते time, लेकिन क्यूंके वो 12 nanometer based है, इसलिए उसमें heating issue आता है, जबके ये 6 nanometer based chipset है, इसमें आपको heating का issue नहीं मिलेगा, charging की speed काफी तेज होगी during charge भी phone heat नहीं होगा और सबसे ज्यादा मज़े की बात ये है, कि आपकी phone की battery life ज्यादा देखने को मिलेगी, इस chipset की वजहां से, gaming में भी ये chipset अच्छा होने वाला है, 3,58,000, 3,60,000 Cantu to score दे देता है, यानि कि Helio G96 से 8-10% ये chipset ज्यादा powerful consider किया जा सकता है, इस phone के अंद यानि 5 GB virtual RAM आप बना सकते हो, 256 GB की storage मिल जाती है, जो कि top notch है, आजकल smart phones के अंदर, 4500 mAh की battery इस phone के अंदर मिल जाती है, और भाई, आपको battery life की कमी नहीं मिलेगी, ये battery थोड़ी सी कमी इसलिए रखी गई है, ताकि phone थोड़ा slim बनाया जा सके, और थोड़ा lightweight बनाया जा सके, लेकिन वाई chipset ज्यादा efficient AC वजह से battery में आपको कोई खास कमी notice नहीं होगी, इस phone के अंदर 45 Watt का आपको fast charger box के अंदर ही मिल जाता है, इसके through आप इसको काफी तेजी से charge कर लोगे, 4500 mAh है तो आप consider कर लो, कि आपका phone 30 से 40 minutes के अंदर 70% से उपर charge हो जाएगा, और एक अंदर आप इसको full होता हुआ भी expect कर सकते हो, इस phone के pre-order start हो रहे हैं 14th October से, और आप 20 October तक इस phone को pre-order के अंदर book कर पाएंगे, first 100 customers को Infinix के XC27 wireless earbuds free के अंदर मिलेंगे, और बाकी customers को 2000 रुपे तक का discount मिलेगा, और इसकी अगर price की हम बात करते हैं तो वो फिलहाल confirmed नहीं है, मैं launch से काफी दिन पहले ये वीडियो बना रहा हूँ, जैसे ही मुझे price confirm होगी, मैं वीडियो के description में update कर दूँगा, फिलहाल मुझे price का idea नहीं है, लेकिन ये smartphone भाई दिखने में और overall user interface के लिए आसे काफी अच्छा है, वीडियो अच्छी लगी तो like कीजेगा, चैनल पर